हेलो, नमस्कार, राधे राधे। आप सभी का स्वागत है मेरे lunch vlog में। तो आज मैं lunch बनाने जा रही हूँ, तो चलिए आपको दिखाती हूँ कि मैंने क्या-क्या, ये मैंने थोड़ा 15 से 20 मिनट पहले अरहर की दाल को भिगो के रखा है। ये हाफ़ कटोरी दाल है, क्योंकि जो है मैं डाइट पे हूँ इस समय, तो मैं lunch और डिनर नहीं कर रही हूँ, तो मैं ये मेरे हस्बैंड भर के लिए बना रही हूँ, क्योंकि हम दो ही लोग हैं, तो मैं उनके भर के लिए बना रही हूँ। तो यहाँ पे चावल को भी साथ में ही धो रही हूँ और आज मैं थोड़ा सा इसको क्विक तरीके से बनाने वाली हूँ, यानी कि हॉस्टल स्टाइल में, जैसे हॉस्टल में बनाते हैं ना, एक ही कुकर में सारा कुछ, तो वैसे ही करके बनाऊँगी, क्योंकि अब इतनी थोड़ी सी दाल और इतने थोड़े से चावल के लिए दो दो बार या फिर दो कुकर चढ़ाना तो बिल्कुल भी मुझे समझदारी नहीं लगता। तो मैंने चावल को अच्छे से धो के इसे इस तरीके से गिलास में भर दिया है। तो आधा गिलास चावल थे और इसके बाद मैंने पानी भराया और ऊपर से एक इंच खाली रखा हुआ है। और यहाँ पर देखो दाल को भी अच्छे से धो लिया है। तो इस तरीके से अगर एक ही कुकर में दाल चावल बनाना चाहते हो तो आप दाल को हमेशा ही 15-20 मिनट पहले भिगो के रख दो। इससे क्या है ना कि क्योंकि दाल को पकने में ज़्यादा टाइम लगता है, चावल जल्दी पक जाता है। तो कुकर में दाल डाल दिया है, पानी डाल दिया है। जितना दाल है उसकी 3 से 4 गुना पानी डाल दो, आपकी दाल एकदम परफेक्ट बन जाएगी। और इसमें बिल्कुल थोड़ी सी हल्दी और स्वादानुसार नमक डाल दूँगी। नॉर्मल जो येलो दाल होती है हमारी, बिल्कुल वैसे ही बना रही हूँ। और अब यहाँ ग्लास रख दूँगी बीचों बीच, तो ग्लास ये वाला लंबा था तो बदल दिया है और कटोरी से ढक दिया है और आहिस्ता इसमें ढक्कन लगाएंगे। तो अब यहाँ पे इसे चढ़ा देंगे और भीगी हुई दाल को जब भी पकाएं इस तरीके से तो मीडियम फ्लेम पे पकाएं और दो सीटी आने के बाद गैस को बंद कर दें। चलिए आज मैं बैगन की एक बिल्कुल नई रेसिपी बना रही हूँ जो मैंने कभी नहीं बनाई है अभी तक। मैं भले ही मैंने इतने दो ढाई हज़ार वीडियो क्रिएट किए हुए हैं, लेकिन मैंने आज तक ये रेसिपी नहीं ट्राई करी है। ये बंगाल से है, कोलकाता वगैरह में बहुत बनती है, यानी कि पूरे बंगाल में ही। तो ये एक बैगन रखा हुआ था, कई दिनों से रखा था। मैं डाइट पे हूँ तो रात का खाना अक्सर जो है स्किप हो जा रहा है, क्योंकि हस्बैंड वो भी थोड़ा बहुत कुछ हल्का फुल्का ही खा ले रहे थे। तो मैंने सोचा चलो आज इस बैगन को ठिकाने लगा दिया जाए। तो इस तरीके से इसके रिंग काट लिए हैं और इसके मोटे मोटे से इस तरीके से देखो आपने काटना है बैगन को। तो आप जान ही गए होंगे कि मैं बैगन का भाजा बनाने वाली हूँ। तो मैंने कोई रेसिपी नहीं चेकआउट की है, बस अपने मन से मैं इसको थोड़ा बना रही हूँ जितना देखा हुआ है। तो मुझे एग्जैक्टली नहीं पता ये कैसे बनता है। तो मैंने यहाँ चावल का आटा ले लिया है। वैसे मैंने सुना है कुछ लोग इसे आटे के साथ बनाते हैं, कुछ लोग इसे मैदे के साथ में बनाते हैं। तो अब इस आटे में डालेंगे मसाले, तो मिर्च पाउडर डालेंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग, और इसी के साथ धनिया पाउडर डालेंगे, थोड़ा सा हल्दी पाउडर, थोड़ा सा नमक, आप चाहो तो गरम मसाला भी इसमें डाल सकते हो।
वैसे ऐसी रेसिपी ऐसे आप अपने हिसाब से बना सकते हो, डीप फ्राई भी कर सकते हो, शैलो फ्राई भी कर सकते हो। सारे मसालों को अच्छे से मिक्स कर दिया है। आटा बहुत ज़्यादा नहीं लेना है, हल्का ही लेना है, क्योंकि इसमें बहुत ज़्यादा आटा लगता नहीं है। इसे अलग अलग तरीके से लोग बनाते हैं। कुछ लोग पहले इसमें नमक लगा के रख देते हैं, हल्दी नमक, फिर ये थोड़ा पानी छोड़ देते हैं, फिर इन्हें आटे में कोट करते हैं। मैं इनको डायरेक्टली इस तरीके से बना रही हूँ क्योंकि मेरे पास ज़्यादा टाइम नहीं है और हस्बैंड के ऑफिस से आने का टाइम हो गया है और मेरा lunch अभी पूरी तरीके से प्रिपेयर नहीं हुआ है, इसलिए मैं इसे नहीं रख रही हूँ। तो यहाँ पर मैंने सारे जितने मैंने बैंगन के रिंग काटे थे उनको कर लिया है और अब मैंने ये अपना तवा लिया है। तो मैं ये जो इस तरीके का जैसे पराठा बनाना होता है या कुछ शैलो फ्राई इस तरीके से करना होता है तो मैं इसके लिए लोहे का अलग तवा रखती हूँ। ये डोसा के लिए मैंने बनवा स्पेशली मंगवाया था, बनवाया था। तो यहाँ पे मैंने इसमें सरसों का तेल डाल दिया है। तेल अच्छे से गर्म हो जाए तो इसमें बैंगन के रिंग डाल देंगे तो एक बार में जितने आ जाए। अब वैसे मैंने जो यहाँ पे बैंगन लिया है ना वो भरते वाला बैंगन था, क्योंकि अब मेरे यहाँ पे वो बैंगन नहीं मिलता है जो लंबा लंबा सा थोड़ा मोटा सा बैंगन होता है, वैसा नहीं मिलता। या तो बहुत छोटा मिलता है या फिर ये इतना मोटा सा मिलता है। तो इसे हम मीडियम फ्लेम पे अच्छे से पकाएंगे। वैसे ये बैंगन भाजा बहुत जल्दी बनता है और इतना नरम होता है कि मक्खन भी इसके आगे शर्मा जाए दोस्तों, और इतना मज़ा आया सच में आज इसे खाने में। अच्छा, आप इसे रवा के साथ भी कोट कर सकते हो, यानी कि चावल का आटा नहीं है तो सूजी से कोट कर लो और खूब अच्छे से इसमें डार्क कलर आने तक इसे जो है कर लो। इधर मैंने आटा गूँथ लिया, तो आप देख रहे हो आटा मैंने कितना कम गूँथा है, क्योंकि जैसे कि मैंने बताया कि मैं तो lunch और डिनर स्किप कर रखी हूँ, तो ये सिर्फ हस्बैंड भर के लिए है, दो या तीन रोटियाँ बन जाएँ बस उतना ही। तो यहाँ पे देखो बाकी के तीन जो पहले डाले थे वो पक गए हैं और बाकी के जो दो रखे हुए थे उन्हें भी डाल दिया है। थोड़ा सा तेल कम लग रहा है तो तेल डाल दिया है। आप इन्हें डीप फ्राई भी कर सकते हो। तेल अगर अच्छा से रहेगा, अच्छा क्वांटिटी में रहेगा तो ये ज़्यादा अच्छे बनते हैं, ज़्यादा क्रिस्प बनते हैं, जलते नहीं हैं। वैसे आप इन्हें और कम तेल में नॉन स्टिक पैन वगैरह में भी बना सकते हो। तो इन्हें मैं ट्रांसफ़र करूँगी अब दूसरी तरफ और जल्दी से बना लूँगी रोटी। और इसी के साथ साथ में देखो मैंने गैस में दो सीटी आ गई थी तो बंद कर दिया था। रोटी वाला तवा मैंने चढ़ा लिया है। और चलो तो अभी क्या ना कि नाश्ता बनाया था तो ये देखो थोड़ा सा मसाला बच गया था, ये आलू का मसाला। एक्चुअली नाश्ता क्या एक वीडियो ही शूट करना था रेसिपी का, तो उसी के लिए ये ना ये थोड़ा सा आलू का मसाला बच गया था तो ये रखा हुआ है। तो एक मैं इसी का भर के आलू मसाला भर के रोटी बना दूँगी। और बाकी की देखो तीन ही लोई हुई है, एकदम छोटी छोटी सी लोई। तो वैसे नॉर्मली भी हम ऐसे ही इतना ही खाते हैं, तीन रोटी मेरे हस्बैंड खाते हैं और डेढ़ दो रोटी मैं खाती हूँ जब खाती हूँ। तो अभी तो फ़िलहाल छोड़ ही रखा हुआ है। तो अब इसे मैं हल्का सा बेल करके इसमें भर दूँगी। तो थोड़ा सा बड़ा कर लो ना तो स्टफ़ करने में आसानी हो जाती है, क्योंकि आटा को रेस्ट करने का टाइम नहीं मिला ज़्यादा तो ये अच्छे से सेट नहीं हो पाया है अभी, इसलिए हल्का सा ये हार्ड है। तो दूसरी तरफ बैगन भी चेक करते रहेंगे।
और जो है आज मैं यहाँ पे जैसे कि आप समझ ही गए होंगे कि मेरा दाल और चावल तो उसमें तैयार हो ही गया है। दूसरी साइड वो बैगन भाजा भी तीन देखो तैयार हो गए हैं। वैसे तो तीन काफ़ी हैं लेकिन अभी उनको फेंक नहीं सकते हैं ना तो अभी उतना भी बना के रख दूँगी और अगर खाना चाहेंगे तो मेरे हस्बैंड शाम तक खा लेंगे। दो रोटियाँ बनी हैं और एक वो आलू का मसाला भर करके बन गई है। तो चलो इसे रोटियों को तुरंत बना के मैं अच्छे से इसमें ढक करके रखूँगी, जिससे कि रोटियाँ एकदम मुलायम बनी रहें। हल्का सा ये जब ये ठंडी हो जाएँगी फिर इनमें जो है घी लगा वगैरह के आप कैसरोल वगैरह में रख सकते हो। तो वैसे अगर बैगन भाजा की आपको कोई दूसरी और अच्छी सी रेसिपी पता है तो आप मुझे बता सकते हो कि किस तरीके से ये बनता है। बट मैं प्रॉपर इसका एक रेसिपी वीडियो बनाऊँगी, उसके लिए मैं देखूँ क्योंकि मुझे इसका टेस्ट जो है ना बहुत पसंद आया। मैंने हल्का सा टेस्ट करके देखा था एक बाइट के कैसा है और वैसे तो खुशबू ही इतनी अच्छी आ रही थी। तो यहाँ पर देखो मेरा झटपट से बस अब lunch एकदम बन ही गया है। इधर ये वाला भाजा भी तैयार है, सारी रोटियाँ भी बन गई हैं। तो वैसे नॉर्मल आप बनाओगे ना तो ये lunch आप आप बीस मिनट में तो आपका lunch बन ही जाएगा इस तरीके से अगर आप दो से तीन लोग रहते हो तो। अब क्योंकि मैं वीडियो शूट कर रही हूँ तो मुझे बहुत टाइम लगा। और यहाँ पर देखो खोल के देखते हैं क्या हाल है। अरे वाह, चलो बहुत ही अच्छा है कि आ, ये कटोरी नहीं पलटी है क्योंकि कभी-कभी मेरे साथ ऐसा होता था कटोरी पलट जाती थी। और देखो ढक्कन भी बिल्कुल आपका गंदा नहीं होगा अगर आप इस तरीके से दाल को भिगो के मीडियम फ्लेम में पकाओगे तो कभी भी दाल आपका ढक्कन जो है ना अंदर से गंदा होगा ना बाहर से गंदा होगा। तो देखो चावल हमने निकाल लिए हैं, बेहद अच्छे चावल बने हैं। तो जब भी आप गिलास में चावल बनाओ ना, या आपके पास आपको ज़्यादा बनाना चाहते हो, बड़ा कुकर लिया है तो आप लोटे में बना सकते हो। अब अब इसमें एक सिंपल सा तड़का लगा देते हैं घी का, क्योंकि बैगन तो है ही। और इसके साथ ही मैं यहाँ सूखी मिर्ची और जीरे का बस तड़का लगाऊँगी मैं। आप चाहो तो प्याज टमाटर वगैरह का लगा सकते हो। अब क्योंकि हस्बैंड को है थोड़ा कोल्ड हुआ हुआ है, इसलिए मैं और जो दही या रायता बनाने वाली थी बूंदी का वो नहीं बना रही हूँ। थोड़ा सा रायता ये डाल दूँगी। सूखी लाल मिर्च का तड़का मुझे बहुत अच्छा लगता है घी में। और अब इसको मैं इसमें डाल दूँगी। हरी धनिया भी मैंने एक साइड में काट ली हुई है। वैसे आप लोगों ने आज lunch में क्या बनाया था, अगर आपके पास टाइम है तो आप मुझे कमेंट करके बता सकते हो। और ये वीडियो कैसी लग रही है आपको देखने में, एंजॉयबल है आ, तो आप जो है मुझे ज़रूर बताना और वीडियो को शेयर करना, लाइक करना, मेरे फेसबुक पेज को ज़रूर फॉलो करना। यहाँ पे देखो दाल में तड़का लग चुका है। तो चलो, और जस्ट अभी अभी जो है बेल बजी है, यानी कि हस्बैंड मेरे आ गए हैं ऑफिस से। और देखो जल्दी जल्दी से मैंने तैयार भी कर लिया है उनके आते से ही खाना। और अब इसको चलो जल्दी से बस गरम गरम लग, लगा देती हूँ और इसके बाद में उनको दे देती हूँ जाके। तो चावल निकाल लिए हैं, देखो इतने सारे चावल बन गए हैं। और रोटी मुझे पता है वो आज एक रोटी ही खाएंगे, एक रोटी बच मेरी बचने वाली है। और यहाँ पे मैंने दो से तीन भाजा रख दिया है, अगर उनको चाहिए होगा तो और दे दूँगी। चावल के ऊपर थोड़ा सा घी डाल दिया है, आप चाहो तो दाल में भी डाल दो, वैसे दाल में तड़का मैंने लगा दिया है।
और एक रोटी दे रही हूँ और एक वो आलू वाली रोटी थी ना, अगर पता है मुझे lunch खाना होता ना तो आज पक्का लड़ाई होती कि वो आलू वाली जो रोटी है उसे कौन खाएगा <laughs> या फिर हम आधी आधी खाते हैं। तो अब मैं उनको जल्दी से दे करके आती हूँ, उसके बाद में मैं जो है ये वीडियो का ही काम करूँगी थोड़ा, उसके बाद में बर्तन वगैरह धुलूँगी। I hope आपको वीडियो अच्छा लगा होगा दोस्तों, और तो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। बाय।